दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, आप नया डिवाइस ख़रीदते हैं तो आपकी Battery Backup काफ़ी अच्छा रहता है। जैसे जैसे आपका डिवाइस पुराना होता जाता है वैसे वैसे आपके डिवाइस की बैटरी जो है जल्दी ड्रेन होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। ये दिक्कत हर एक के साथ होती है, मेरे साथ भी होती है। तो मेरे पास जो डिवाइस है, इसको कम से कम दो साल हो चुके हैं इस डिवाइस को। जब मैंने नया परचेज़ किया था, लेकिन तब उसकी बैटरी, इसकी बैटरी काफ़ी बढ़िया चलती थी, ठीक है। और अब जो है इसकी बैटरी जल्दी ड्रेन होना स्टार्ट हो जाती है। तो आज मैं आपको कुछ सीक्रेट सेटिंग्स भी बताऊंगा, Secret Code भी बताऊंगा आपको सैमसंग डिवाइस के, जिससे जो है आप अपनी Battery Backup को एक तो इंक्रीज़ कर पाएंगे और आप जल्दी ड्रेन होने से भी बचा पाएंगे। तो आज आपने मेरा पूरा वीडियो यहाँ पे ध्यान से देखना है। कुछ सेटिंग्स जो है वो कॉमन है, लेकिन कुछ सेटिंग्स फॉर मतलब कि कुल मिला के आपने जो मैं प्रोसेस करूँगा वो प्रोसेस करेंगे तो आपकी बैटरी 101% जो है बढ़िया चलेगी। दो दिन लगभग आपकी बैटरी जो है चल पड़ेगी, दो दिन, ठीक है। तो ट्राई कीजिएगा। तो कौन सी वो सेटिंग है, कैसे आपने अप्लाई करनी है, मैं आपको पूरा यहाँ पर डिटेल में बताऊंगा। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ट्रिक कोड भी है, वो कोड आपको मैं बाद में बताऊंगा, क्योंकि पहले आपने सेटिंग्स यहाँ पे देखनी है, ठीक है। सेटिंग्स में जाना है, यहाँ पे सेटिंग में जाने के बाद आपने नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है। आपने जाना है सबसे पहले setting battery and device care वाली। आपके डिवाइस में डिवाइस केयर भी हो सकता है या फिर बैटरी या कुछ और भी हो सकता है, लेकिन कुल मिला के अपने बैटरी एंड डिवाइस केयर वाले ऑप्शन में जाना है। चले गए, यहाँ पे जाने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, ठीक है, मिल गया। इसके बाद आपने कुल जाना, कुल मिला के जाना है बैटरी वाले ऑप्शन में, चले गए। यहाँ पे जाने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिलेगा। जो पहला स्टेप है वो कौन सा है, पहले आप पावर सेविंग वाले ऑप्शन में इसको ऑन नहीं करेंगे, पहले यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे जी, turn off always on display, limit CPU speed to 70%, decrease brightness by 10%, ठीक है। तो आप इन तीनों ऑप्शन को देख लीजिए, ठीक है। पहले आपका जो, अगर आपके डिवाइस में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन है तो वो ऑटोमेटिकली ऑन ऑफ हो जाएगा, टर्न ऑफ हो जाएगा जब इसको आप ऑन करेंगे। उसके बाद limit CPU speed to 70%, जो आपके डिवाइस का सीपीयू है उसकी स्पीड लिमिट हो जाएगी 70% तक, ठीक है। 100% आपका ये नहीं देगा, फिर आपका सीपीयू जो आपका फ़ोन का वो 70% तक ही अपना, अपना जो है योगदान देगा, उसके बाद ये नहीं देगा। उसको डिक्रीज ब्राइटनेस बाय 10%, ठीक है, आपकी ब्राइटनेस जो है 10% डिक्रीज हो जाएगी। अगर आप इसे भी ऑन कर देंगे limit apps and home screen, तो आपका टोटली डिवाइस ब्लैक मोड में चला जाएगा, मतलब कि डार्क मोड में चला जाएगा, डार्क, डार्क थीम इंप्लाई हो जाएगी और आप वहाँ पे लिमिट की ऐप यूज़ कर पाएंगे और नहीं। लेकिन आप इसको ऑफ ही रखेंगे, इसको ऑन नहीं करेंगे। फिर मैं इसको यहाँ पे ऑन कर देता हूँ, कर दिया। इसके बाद ठीक है, अब आता है बैकग्राउंड यूजेस लिमिट्स।
ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है, बहुत ही कमाल का है। कंपनी ने ये ऑप्शन इसीलिए दिया है ताकि आप अपने डिवाइस को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर पाएँ, ज़्यादा से आपकी बैटरी चल पाए। तो स्लीपिंग ऐप्स पे जाएंगे तो स्लीपिंग ऐप्स पे आप यहाँ पे कोई भी ऐप ऐड कर सकते हैं जो कि आपकी बैकग्राउंड में रन करती रहती हैं। तो आप चाहते नहीं कि वो जो है ऑटोमेटिकली ऑन रहे या कुछ भी रहे, ठीक है। आपने उन्हें स्लीप मोड में डाल रखना है, यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, ये एप्लीकेशन स्लीप मोड में ही रहेगी जब तक इसमें कोई नोटिफिकेशन नहीं आता। डीप स्लीपिंग में करेंगे मतलब कि आप यहाँ पे वो ऐप चूज़ करेंगे जो कि आपकी टोटली स्लीपिंग मोड में चली जाएगी, वहाँ से ना ही आपको कोई नोटिफिकेशन आएगा ना ही वो बैकग्राउंड में रन करेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप नेवर स्लीपिंग ऐप्स भी ऐड कर सकते हैं। तो आपके कुल मिला के दो ऑप्शन आपने ऑन कर देने हैं, ठीक है, हो गया। उसके बाद आपने बैक आना है, ठीक है, बैक आ गए। ये आपका जो स्टेप है यहाँ पे कंप्लीट यहाँ पे हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे अब आपने क्या करना है, बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। फॉर एग्जांपल आपकी बैटरी कितनी है, 74%। तो कई कई बार क्या होता है, आप फ़ोन चार्जिंग पे लगाते हैं, आपकी मान लो कि 10% बैटरी है, जैसे फ़ोन चार्जिंग पे लगाएंगे आप थोड़े देर 5 मिनट देखेंगे एकदम 100% हो जाएगा और आपका चार्जर डिसकनेक्ट हो जाएगा। तो आप बोलेंगे यार इतनी जल्दी 100% कैसे हो गया। तो किसी के साथ तो इस केस में ये होता है कि वो 15 मिनट चार्जिंग में लगाते हैं उसकी बैटरी फुल रहती है, लेकिन ये आपके सॉफ्टवेयर का बग रहता है, जैसे जैसे आपका डिवाइस पुराना होता जाता है तो ये बग जो है ज़्यादा बढ़ जाता है। इसको फिक्स कैसे करेंगे, तो इसके लिए सैमसंग वालों ने एक Secret Code जो है बनाया है। तो इस कोड के बारे में मैंने शायद आपको पहले भी बताया था। तो आपने सिंपली जाना है डायलिंग वाले ऑप्शन में, यहाँ पे आपने Secret Code यहाँ पे डायल करना है, ठीक है, स्टार हैश, ठीक है, आपने स्टार, स्टार हैश डायल कर दिया। उसके बाद zero two two eight, star hash zero two two eight hash, तो आपके पास एक एकदम से पॉपअप विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा, पॉपअप सा आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या करना है आपने, आप ध्यान से देखना है, ठीक है। उसके बाद आपका बैटरी स्टेटस आ जाएगा, ठीक है। तो अभी मेरी बैटरी कितनी परसेंट है, 73%, ठीक है। तो देखते हैं कि मेरी बैटरी में ये बग है या नहीं है। मैं क्विक स्टार्ट पे क्लिक करूँगा, फिर यहाँ पे आएगा fuel gauge will be reset causing battery capacity to be incorrect, do not use it unless to return in your test procedure, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी जो, अ, बैटरी की जो कैपेसिटी है वो इनकरेक्ट रहती है, तो उसको वो करेक्ट करता है, ठीक है। इसको मैं ओके कर दूंगा। ओके करने के बाद देखते रहिए यहाँ पे दोबारा से आपने ओके, एक दो बार आपने ओके कर लेना इसको, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपने बैक आना है और अपने डिवाइस को रीस्टार्ट कर लेना है एक बार, ठीक है। तो रीस्टार्ट करने के बाद आपकी जो एक्चुअल परसेंटेज रहेगी वो आ जाएगी। तो मेरी यहाँ पे एक्चुअल परसेंटेज 73% है, मतलब कि मेरी बैटरी अच्छी है, ठीक है, यहाँ पे बिल्कुल सही बता रहा है मेरी कितनी परसेंट ये बैटरी है। तो आपने एक बार रीस्टार्ट जरूर कर लेना है, ठीक है। तो इस ट्रिक को ट्राई कीजिए, अगर आपको समझ में नहीं लगेगा तो कमेंट बॉक्स पे कमेंट करना है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।